तो हाई गैस वेलकम तो न्यूवेज चैनल तो फैंस आज के वीडियो में बात करने वाले है कि आप कैसे अपने वीवो के डिवाइस में याने की वीवो वाई 20 या कोई भी आपको वीव का डिवाइस आपके पास तो उसमें कैसे बॉटम स्टेटरस बार को अनेबल कर सकते है आप यहाँ पर जो है वीवो ने फंट जो हैस में क्या की है नए वाले में बाटम स्टेटरस बार को हटा दिया है जिससे कि आपका यही वाला स्टेटरस बार आपको मिलता है तो काफी लोग मेरे सब पूछ रहे थे कि वह प्ताता हूं इस वीडियो में तो वीडियो के एं को कैसे डाउनलोड करना है वो चीज मैं आपको पहले बताऊंगा बात में लेकिन पहले मैं आपको दिखा दे तो इस एप्लिकेशन का लिए लोक आपको कैसा देखने को मिल जाता है तो काफी इंट्रस्टिंग जो है यह आप है इसको जो जो यह परमीशन मांगता है आपको इसके लिए आपको अनिवल कर देना है इसमें यहां पर आपको देखने को मिलते हैं कुछ परमीशन उसको मैं अलाओ कर देता हूं फटा फट से और चलेंगे आगे वीडियो में तो इसके लिए में वाइफाई अलाओ करते हैं बैक करते हैं बैक्राउंड ब्लर बैक्राउ को click करنا है जैसे आप running को click करेंगा आपको नीचे से एक status bar देखने को मिलेगा तो इसको आपको enable कैसे करना है इसको एब करना है आपको इससे यह आप देख पार ही हो जो आपको यह वाइट एक इन काई कनो है जो कि आपको देखने हो मिलते हैं इसको आपको नेविकेशन की कर देना है जिससे कि अब आप use कर पाऊगे status bar को तो bottom status bar आप देख सकते हो आप अनेबल कर सकते हो अपने vivo y20 में यहां पर ही आपको सारी जो है options देखनों मिलते हैं settings अगेरा के और बाकी सब के तो इधर से आप access कर पाओगे बाकी सब चीजों को तो अब मैं आपको बताता हूं जरोगे फिर जो है application open होगा और जो जो यह permissions आपको मांगता है उसको आपको access कर देना है और इनको आप जो है customize भी कर सकते हो आप अपने हिसाफ से जैसा आपको सही लगे उससाफ से आप इनको customize कर सकते हो और कहीं पर भी आप use कर सकते हो brightness वगेरा बढ़ा कम कर सकते हो इसका त काफी interesting app थाई है और वीडियो पसंद आई हो तो like से उससे कर दीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब करके notification बल कोई press करने ना मैं बलता आप सब्सक्राइब वीडियो में तब तक के लिए पाए